हेलो डियर एस्पिरेंट, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के सेशन में। आज हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे को लेकर बात करेंगे जो पूरे देश में फैला हुआ है, जिसका नाम है बिलकिस बानो केस। तो ये जो बिलकिस बानो केस है उसमें क्या है, क्योंकि अभी सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है, जो सजा हुआ था बिलकिस बानो केस में उन सब की जो एक तरह से गुजरात सरकार ने उनको माफ़ी दे दी थी, उस माफ़ी को सरकार ने अभी अभी रद्द कर दिया है। और ये भी कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो गुजरात सरकार है उसने क्या किया है, इस फैसलों मतलब जो सजा माफ़ी का जो फैसला था उनका, उसको देने में उसने अपने शक्ति का दुरुपयोग किया है। अब ये जो मामला है इसको हमें समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये बहुत बड़ा मुद्दा है। इससे जो सरकारें ज़बरदस्ती करती हैं, मतलब अपनी शक्ति का दुरुपयोग करती हैं, अगर ज्यूडिशरी ना हो तो क्या-क्या आपके साथ हो सकता है, इसका एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। तो सबसे पहले ये समझते हैं कि बिलकिस बानो जो कि आपको फोटो में दिख रही हैं, इनकी उम्र उस समय कब थी, क्या थी जब इनके साथ केस हुआ। तो इनकी उम्र उस समय थी लगभग 21 वर्ष और मामला है सन 2002 का। अब आप सोच लीजिए आज चल रहा है 2024, तो इसमें चुपचाप 22 साल और जोड़ दीजिए तो लगभग इनकी उम्र 45 के आसपास है। तो 45 ईयर्स अगर किसी लेडी की उम्र हो जाती है और उसको सज़ा, जो उसके दोषी हैं उनको सज़ा अच्छे से नहीं मिलती है, तो कितनी बड़ी विडंबना झेली होगी। लेकिन उसके पहले समझना है कि बिलकिस बानो के साथ ऐसा क्या हुआ था जो ये केस बना। तो सबसे पहले समझते हैं, बात है 27 फरवरी 2002 की। कार सेवकों से भरी एक साबरमती एक्सप्रेस जो कि ट्रेन थी, उसके कुछ डिब्बों में, कुछ डिब्बों में गोधरा के पास, गोधरा कहाँ है, ये है भाई, कहाँ पे, गुजरात में, वहाँ पे क्या हुआ, आग लगा दी गई और कहा गया कि इसमें उनसठ लोगों की मौत हो गई। अब भाई ये जो कि बताया जाता है कि गोधरा में मुसलमानों के द्वारा इस साबरमती एक्सप्रेस में आग लगाई गई थी, उसकी क्रिया या कह सकते हो प्रतिक्रिया स्वरूप में क्या हुआ कि दंगे भड़क उठे थे पूरे गुजरात में। इस वजह से जो बिलकिस बानो थी वो क्या हुई कि अपने साढ़े तीन साल की बेटी जिसका नाम सलेहा था और पंद्रह लोगों के साथ वो अपने गांव भाग गई। और जब गांव जा रही थी वो, तब उसके पेट में लगभग पाँच महीने का बच्चा था, मतलब वो गर्भवती भी थी। तो ये जो कहानी बनी अभी तक, ये तो आप समझ गए होंगे कि कहानी शुरुआत कहाँ से होती है। चलिए अब आगे देखते हैं कि आगे कहानी क्या होता है। अब बिल्किस, ठीक है, हाँ, इसके बाद क्या होता है कि जब दंगा भड़का हुआ है तो वो दंगाई कहाँ पहुंचते हैं, इसके गांव में, और बिल्किस और चार महिलाओं के साथ पहले पिटाई की गई, फिर उनके साथ रेप किया गया और इसमें बिल्किस की माँ भी शामिल थी। आप समझ रहे हैं ना, बिल्किस उस समय 21 साल की थी तो उसकी माँ लगभग 40 के आसपास थी, तो उसके साथ भी ये घटना घटी। आगे हमलावरों का जो परिवार था हमलावरों का जो परिवार था उसमें कई लोग उसकी आँखों के सामने हत्या कर दी गई। इसका मतलब ये है बिल्किस का जो परिवार था उसको भी मार दिया गया। और अगर बात करें तो हमले में सात मुस्लिम मारे गए थे और ये सातों सात कहाँ थे? बिल्किस के परिवार के सदस्य थे। और मरने वालों में बिल्किस की जो तीन साल की बेटी थी ना, जिसको वो लेके आई थी गाँव में, वो बेटी भी इस केस में मारी गई। ये हत्याएँ हुई थी। अब मामला आगे बढ़ता है, आइए समझते हैं। जब बिल्किस के साथ ये घटना घटी तो वो लगभग तीन घंटे तक बेहोश रही और बेहोश के बाद उसके जो उसने क्या हुआ, जब इस घटना के बाद उसको होश आया तो होश आने के बाद उसने क्या किया, एक आदिवासी महिला थी उससे अपने कपड़े मांगे और कपड़े मांगने के बाद ये सीधा वहाँ से भाग गई और जाके आगे की कहानी होती है धीरे धीरे जानते हो ड, अ, मतलब कि केस बनता है। और अभी और समझते हैं इसके बाद क्या हुआ। देखो, जब ये पुलिस के पास गई ना तो पुलिस ने केस को खारिज कर दिया। क्यों? पुलिस ने कहा कि देखो इस केस में ना ऐसा कोई सबूत नहीं है कि हम इन सबूत के आधार पे क्या करें, इन लोग को गिरफ्तार करें या इन लोग के ऊपर कोई एफ I R करें। पूरी तरह से पुलिस ने नकार दिया। जब पुलिस इसकी जाँच शुरू की तो उसे सबूतों के अभाव में केस को खारिज कर दिया। फिर ये मामला मानवाधिकार आयोग के पास गया, क्योंकि मानवाधिकार आयोग भारत में बहुत ज़्यादा आगे आया और उसने इनकी हेल्प की। किसकी? बिलकिस बानो की। अब मामला क्या हुआ, सुप्रीम कोर्ट में पहुँचा। सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर हुई। देश की सर्वोच्च अदालत ने सीबीआई को नए सिरे से जाँच करने का आदेश दे दिया। अब देखिए, जब सीबीआई के पास मामला जाता है और सीबीआई चार्जशीट दाखिल करती है जिसमें 18 लोगों को वो दोषी पाती है, ध्यान रखिएगा। और सही बात तो यह है कि जिसमें पाँच पुलिसकर्मी और दो डॉक्टर भी शामिल थे। और जो पुलिसकर्मी और जो डॉक्टर है ना, उनके खिलाफ सबूत को से छेड़छाड़ करने का आरोप सीबीआई लगाती है। तो ये कितना बड़ा मुद्दा है, आप समझ रहे हैं ना। पूरा मुझे तो लगता है पूरी सरकारी ही मशीनरी इसमें लगी रही होगी तब जाके ये बात बनती है। चलिए आगे देखते हैं क्या हुआ। एग्जैक्टली क्या हुआ कि जब केस ये चल रहा था तो बार-बार जान से मारने की धमकी मिल रही थी। किसको? बिलकिस बानो को। और बिलकिस बानो को जो ये धमकी मिल रही थी उसके बाद उसने क्या किया, कम से कम दो साल में बीस से ज्यादा घर उसने बदले। खुद सोचिए, एक गर्भवती महिला के साथ ये कांड होता है, उसकी छोटी सी बच्ची मर जाती है, उसके परिवार के साथ लोग मर जाते हैं, उसके बाद भी आपके देश की मशीनरी ये कर रही है। आज सुप्रीम कोर्ट ने जो भी कहा है उसके बारे में समझेंगे, लेकिन ये कितना संगीन मामला है ये समझना हमारे लिए जरूरी है कि जो हमारे कह सकते हो मौलिक अधिकार हैं उसका हनन से किस हिसाब से हमारी सुप्रीम कोर्ट हमें बचाती है, ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है जानना, क्योंकि किस हर एक व्यक्ति को इस मामले को पढ़ना चाहिए और जानना चाहिए। सीबीआई का विशेष अदालत ने जनवरी 2008 में 11 लोगों को दोषी करार दिया और 7 लोगों को सबूत के आधार पर छोड़ दिया गया। मतलब जानते हो आप कुल मिला के कितने लोग थे भाई? 18। और 18 में 11 लोगों को दोषी पाया गया और 7 लोगों को उनके खिलाफ कोई खास सबूत मिला नहीं, इसलिए उनको छोड़ दिया गया। अब ये जब मामला कब, कब की बात है ये? 2008 में। इसका मतलब ये हुआ, मामला तो कब का था? 2002 का, लेकिन 2008 में सीबीआई की विशेष अदालत ने क्या किया, ये सजा सुनाई। अब मामला आगे जाता है और कहाँ जाता है भाई? सीधी सी बात है, हाई कोर्ट। और हाई कोर्ट ने भी सेम टू सेम वही कहा। लेकिन मामला आता है 2022, आजीवन कारावास हो गया। वो 11 लोग आजीवन कारावास क्या कर रहे थे, अपने भोग रहे थे। हुआ क्या, गुजरात सरकार ने 2022 में स्वतंत्रता दिवस के दिन, मतलब स्वतंत्रता 15 अगस्त, इस दिन क्या हुआ, सरकार ने इन जो व्यक्ति हैं जो 11 दोषी थे उनको रिहा कर दिया गया और उनके खिलाफ एक कानून लाके कि हाँ ठीक है कि इन्होंने अपनी सजा भुगत लिया है, अब इनको रिहा कर दिया जाए। अब आप खुद सोचिए मामला कहाँ पे था, क्योंकि बिना सरकार के बचाए ये बच नहीं रहे थे और पुलिस भी उसमें शामिल थी, डॉक्टर भी शामिल थे, सरकार की मशीनरी भी शामिल रही होगी। तो मामला हुआ क्या, चलिए यहाँ तक तो हम लोग समझ गए कि भाई वो लोग रिहा कर दिए गए। तो अब क्या हुआ, सीधी सी बात है, बिलकिस बानो दोबारा फिर कहाँ पहुँचती हैं, सुप्रीम कोर्ट। और सुप्रीम कोर्ट ने आज, आज कितनी तारीख है, 8 जनवरी, और 8 जनवरी को जो ये माफ़ी दी गई थी, जो रिहा किया गया था, उस माफ़ी को रद्द कर दिया। और सर, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 2 हफ्ते के अंदर जितने भी 11 दोषी हैं वो सभी दोषी सरेंडर करें, ठीक है, सरेंडर करें। अब सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात के बिलकिस बानो केस में सभी 11 दोषियों की सब की जो माफ़ी थी उसको रद्द कर दिया गया और सुप्रीम कोर्ट के ने जो गुजरात सरकार का फैसला था उसे पलट दिया। और एक बात ध्यान रखना, गुजरात सरकार को फटकार लगाई गई है और कहा कि ये जो फैक्ट के नाम पर यस्सी के साथ क्या किया गया है, फ्रॉड किया गया है। अब आप सोचिए कितनी बड़ी बात है कि किसी सरकार के ऊपर सुप्रीम कोर्ट क्या कह रही है कि ये मामला क्या है, फ्रॉड का है। आपने जो हमें फैक्ट्स दिए, जो आपने हमें डेटा दिया, वो सीधी सीधा क्या है, वो फ्रॉड है, हमारे साथ आपने फ्रॉड किया है, इसीलिए जो लोग हैं, जो सजा माफी आपने दी थी वो हम रद्द करते हैं। तो ऐसे मुद्दे जो जुडिशरी क्या करती है, आपके मौलिक अधिकारों को बचाती है, उसको लेके आपको पढ़ना चाहिए। देखिए, मैं ये कह रहा हूँ कि ऐसे मुद्दे ना किसी के साथ समाज में अगर घट जाते हैं तो क्या वहाँ पे जो दोषी हैं उनको बचाने का काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अंत में अगर सोचिए ना, सुप्रीम कोर्ट को हस्तक्षेप करना कर, पड़ रहा है। ग्यारह ग्यारह लोग हैं इसमें शामिल हैं। सोचिए कितनी बड़ी बात है। अगर मुझे लगता है सुप्रीम कोर्ट ने हस्तक्षेप ना दिया होता तो वो बचे होते। और ये जो एक औरत है वो पूरी जिंदगी सिर्फ तड़प के रह जाती है कि मुझे इस भारत देश में न्याय नहीं मिला। तो आप सभी इसको देखिएगा धीरे-धीरे क्या आगे मैटर आता है। अभी बात करें कि इन दोषियों के पास क्या मौका है, वो सिर्फ क्या कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट में एक रिव्यू पिटीशन दायर कर सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट दोबारा इस मुद्दे पे हमसे बहस करे, हमसे एक बार चर्चा करे कि ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि हमें जो है सरकार ने माफ़ी दे दी थी। तो बस यही इतना मैटर बचा है। तो चलिए इसी के साथ आज का ये सेशन समाप्त हुआ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए, पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए thank you so much, bye. मिलते हैं अगले सेशन में।